Welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज हम katori blouse देखने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने अस्तर ले लिया है, उसको फोल्ड कर दिया है और जो दोनों साइड ओपन है वो मेरे ऑपोजिट साइड में मैंने रख दिया है। और जिस साइज़ का हमें blouse cutting करना है उस साइज़ का ब्लाउज, एक चौक और टेप, कैंची इतना हमारे पास होना चाहिए। मैं ब्लाउज नाप ले रही हूँ तो ये पूरा 22 कंप्लीट है और इसकी हाइट 15 है, 14 कंप्लीट है तो हम 15 लेंगे, एक इंच हम बढ़ा के लेंगे सिलाई के लिए। तो यहाँ पे मैं साइज़ अपना नाप ले रही हूँ अच्छे से। यहाँ पे मैंने 15 ले लिया हाइट और दो का गला लेंगे और तीन का शोल्डर लेंगे। तो यहाँ मैं टिक कर रही हूँ, दो का गला ले लिया है, तीन का शोल्डर ले लिया है। और यहाँ से मैंने छः लिया है, जो हमारी साइड की बाजू रहती है वहाँ पे मैंने छः लिया है। और जितना अपना 22 पूरा कंप्लीट हुआ है ब्लाउज तो उसका हाफ लेंगे हम, 11 आएगा। तो मैंने 11 लिया है अपना। जैसे हम हाफ इंच कम करके, जैसे 11 ऊपर लिया है तो हम यहाँ पे 10 एंड 10.5 लेंगे, दोनों को मिला लेंगे और डेढ़ इंच पे ऐसी गोलाई दे देंगे। यहाँ से हम आगे का पार्ट निकालेंगे। मैंने छः इंच पे टिक कर दिया और पूरी लाइन मार ली है। और यहाँ से हमें तीन, साढ़े तीन पे करना है टिक। साढ़े तीन पे टिक करने के बाद वहाँ से हमें हाइट लेनी है सेवन। मेरी ब्लाउज की कटोरी थर्टी सिक्स साइज की है आ, और हमने ऊपर का शोल्डर तीन लिया है तो यहाँ पे भी हम तीन लेंगे आगे के पार्ट में। यहाँ पे मैं साढ़े चार पे टिक करके उधर एक लाइन मार लूंगी। वहां से नीचे की तरफ पे मैं नौ इंच का नौ इंच लूंगी। यहाँ से देखिए फ्रेंड्स बराबर फोर, फोर एंड हाफ आया है। अब ये हम मिला लेंगे इसको अच्छे से, गोल सर्कल की शेप में मिलाएंगे। बहुत सिंपल ट्रिक है ये दोस्तों, ना आपको पेपर कटिंग करनी है ना कुछ करना है, आपको सीधे आप अपने अस्तर पे ये आप कर सकते हो। पहले अस्तर पे आप ड्राइंग निकाल लीजिए, फिर आप कटिंग करिए और जो मेन फैब्रिक है उस पे आप रख के वो कटिंग कर लेना।
आगे का पार्ट हो गया है, अब हम योग निकालेंगे। तो योग के लिए वन साइड जहाँ से हम लोग इलेवन लिए थे वहाँ पे हम थ्री इंच का लेंगे और जहाँ पे हम टेन पॉइंट फाइव लिए थे वहाँ पे हम थ्री पॉइंट फाइव लेंगे और उसको दोनों को मिला लेंगे। अब हम कटोरी देखेंगे। बहुत सिंपल कटोरी है। तो हम दो पे एक निशान लगा लेंगे, एक साइड से हम साढ़े चार पे निशान लगाएँगे। जो दो साइड का निशान है उस पे वापस एक बार दो पे लगाएँगे और ऐसे लाइन मार लेंगे और वो सर्कल शेप में दे देंगे। अब वहाँ से दोस्तों हमें नौ पे, नौ पॉइंट पे निशान लगाना है। चारों साइड से हमारा नौ आना चाहिए, नाइन आना चाहिए, तो पूरे नाइन उस पे निशान लगा लेना है। टेप की सहायता से ही आप गोल कर सकते हैं। अब यहाँ से हमें four and four point five लेना है, वहाँ से हमें फोर पॉइंट फाइव लेना है, फिर वहाँ से हमको फोर पॉइंट फाइव ऊपर की तरफ लेना है। अब हम इसको पूरे ज्वाइंट कर लेंगे सर्कल शेप देते हुए। देखिए फ्रेंड्स मैं कैसे कर रही हूँ, बहुत इजी ये मेथड है ये। थोड़ा ऊपर की तरफ खींचते सर्कल शेप में आपको उसको ज्वाइन करते जाना है, जो आप निशान लगाए हो उसको ज्वाइन करते जाना है, धीरे धीरे ज्वाइन करना है। देखिए फ्रेंड्स एकदम इजीली कटोरी रेडी हो चुकी है। अब मैं ये डार्क कर लूंगी और बीच में से हमको टक्स के लिए साढ़े तीन पे निशान लगा लेना है। अब मैं आपको हाथ का बता रही हूँ, तो इनका हाथ फाइव कंप्लीट है, तो हमने सिक्स लेना है। अस्तर का ब्लाउज रहता है तो हम सिक्स लेते हैं। तो मैं एक निशान मार ले रही हूँ यहाँ पे और मैं आपको इसकी कटिंग बाद में बताती हूँ। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स मैं कैसे कैसे कटिंग कर रही हूँ। पहले तो मैंने पीछे के साइड की कटिंग की है। दोस्तों मैं इसमें आपको सिर्फ कटिंग दिखा रही हूँ और नेक्स्ट पार्ट में अपलोड करूंगी वो स्टिचिंग का रहेगा, तो आप अच्छे से देख लीजिए। और ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और इस वीडियो को शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए फ्रेंड्स। ये मैंने पूरा कटिंग कर लिया आगे का पार्ट, अब katori cutting कर रही हूँ। थोड़ा आपको बढ़ा के ही कटिंग करना है कि बाद में आप कट करेंगे तो भी चल जाएगा, पर अभी आपने थोड़ा बढ़ा के कट करना है। योग भी मैं कट कर ले रही हूँ।
बहुत सिंपल ट्रिक है फ्रेंड्स, आप ये वीडियो ज़रूर देखिएगा एंड तक। कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करिए। अब दोस्तों हाथ की कटिंग कर लेंगे। नीचे से 2.5 मैंने लिया और ऊपर की तरफ सिक्स था, उसको मैंने मिला लिया सर्कल शेप में और मैं कटिंग कर ले रही हूँ। हम पीछे के गले के लिए शेप देंगे या डिज़ाइन देंगे, तो मैंने नीचे से टू और शोल्डर अपना थ्री है और एकदम नीचे से मैंने फोर लिया है। फोर पे मैंने टिक करके ऐसा एक ट्रायंगल शेप मैंने निकाल लिया है। कैसी लगी आपको फ्रेंड्स? मैंने मेन फैब्रिक ले ली है। अब इसमें मैं सारे कटिंग किए हुए रख लूँगी, अच्छे से सेट कर लूँगी। मैंने पीछे का पार्ट सेट कर लिया है और ऐसे ही मैं सेट करते जाऊंगी। ये आगे का पार्ट मैं एक साइड में रख दूंगी। आपको ऐसे कटिंग करनी है फ्रेंड्स कि आपका कपड़ा वेस्ट ना जाए, थोड़ा सा बचे कि आप नेक्स्ट में, नेक्स्ट ब्लाउज में या इसी ब्लाउज में आप यूज कर सके। तो आपने ऐसे सेट करके रखना रखना है। तो मैंने पूरा अच्छे से सेट कर लिया है। देख लीजिए फ्रेंड्स मैंने कैसे सेट किया है। बहुत आसान ट्रिक है। अब मैं कट कर लूँगी, थोड़ा थोड़ा मैं एक्स्ट्रा कट कर लूँगी कपड़ा। यहाँ पे मैंने कट कर लिया है फ्रेंड्स। ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और सब्सक्राइब करिएगा मैंने मेरे चैनल। नेक्स्ट वीडियो में मैंने फ्रेंड्स इसकी स्टिचिंग बताई है, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में अपलोड कर दूंगी, तो आप ये कटिंग वीडियो देख लीजिए। अब मैं ये यहाँ योक कट कर ले रही हूँ। यहाँ पे मेरी कटिंग ऑलमोस्ट डन हो चुकी है। अब मैं सिर्फ हाथ कट करूँगी। ये वीडियो कैसी लगी फ्रेंड ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।